Hello friends, welcome back to our YouTube channel ASE English Academy. दोस्तों, आज का ये वीडियो आप लोगों के लिए बहुत ही इम्पोर्टेंट है, इसलिए मैं चाहता हूं कि आप ये वीडियो शुरू से अंत तक बिना स्किप करे पूरा पूरा ज़रूर देखें। तो चलिए दोस्तों, आज कुछ नया सीख लेते हैं। I don't know, जिसका मतलब होता है मुझे नहीं पता, जो कि एक कॉमन सेंटेंस है जिसके बारे में हर किसी को पता होता है। तो आज के इस वीडियो में हम छः नए तरीकों के बारे में जानेंगे, छः नए फ्रेजेस सीखेंगे जिसके थ्रू आप कह सकते हैं I don't know. दोस्तों, आगे बढ़ने से पहले मैं चाहूँगा कि अगर आप इस चैनल पे नए हैं या अभी तक इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो सबसे पहले इसे सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को भी प्रेस कर दें ताकि आने वाली हर वीडियो को नोटिफिकेशन आपको टाइम पर मिलती रहे। अगर आपको कोई पूछे कि क्या तुम उस लड़की के बारे में जानते हो, और यदि आपको उस लड़की के बारे में कुछ भी नहीं पता और आप बोलना चाहते हैं कि मुझे कोई आइडिया नहीं है, मुझे नहीं पता, आप इस बात को नॉर्मली तरीके से बोलते हैं I don't know, मुझे नहीं पता। लेकिन आप इसी चीज़ को I don't know के बदले I have no idea भी बोल सकते हो, या फिर आप कह सकते हैं I have no clue. कई लोग बोलते हैं कि इस बारे में मैं आपका कोई मदद नहीं कर सकता। इस बात को आप इंग्लिश में कह सकते हैं I can't help you there. इसका इस्तेमाल भी आप I don't know की तरह ही कर सकते हैं। I don't know के बदले में आप बीट्स मी का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। इसका मतलब भी मुझे नहीं पता होता है, लेकिन इसका इस्तेमाल इनफॉर्मली किया जाता है। आप I don't know बोलने के बदले में आप ये भी कह सकते हैं I am not really sure, मतलब मैं पक्का नहीं हूँ या मुझे नहीं पता। जब आपको किसी चीज़ के बारे में स्पष्ट जानकारी नहीं होती है और आप उस बारे में सोच रहे होते हैं और ऐसे में कोई आपसे पूछे कि क्या आपको इस बारे में पता है, तो आप उसका रिप्लाई देते हुए कह सकते हैं I have been wondering that too. इसका मतलब भी एक तरह से मुझे नहीं पता होता है, क्योंकि आप उस बारे में सोच रहे होते हैं। तो दोस्तों, I hope कि ये टॉपिक मैं बहुत अच्छे से समझा पाया और आप इसे बहुत अच्छे से समझ पाए। तो दोस्तों, अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी तो आप इसे लाइक ज़रूर करें, क्योंकि आपके लाइक करने से मुझे इस तरह की और वीडियो बनाने के लिए प्रोत्साहन मिलती है। आप इस वीडियो को अपने सारे दोस्तों के साथ शेयर कर सकते हैं ताकि इसका फ़ायदा हर किसी को मिल सके। ओके गाइस, आज के इस वीडियो में इतना ही।
Thank you very much for watching this video. Keep practicing and keep learning.